Hey guys, welcome to Seven Souls Education. मैं हूं सुदीश और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Saran District के बारे में। तो Saran District का मैप है ये, और यदि पूरे Bihar का मैप देखें तो ये पूरे Bihar का मैप है और इसमें ये बटरफ्लाई का शेप जो है ये है Saran District का मैप। और इसको यदि जूम किया जाए तो ये पूरा Saran District का मैप हो जाएगा। इसके चारों तरफ देख लेते हैं कौन कौन से जगह हैं। तो इधर सिवान डिस्ट्रिक्ट है, ये उत्तर दिशा में गोपालगंज है और मुजफ्फरपुर है, वैशाली है यहाँ पर, वैशाली, मुजफ्फरपुर, गोपालगंज, सिवान, और इधर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश मिलेगा और यहाँ पर भोजपुर और यहाँ पर पटना। मतलब कि एक दो तीन चार पाँच, पाँच Bihar के अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से घिरा हुआ है और उत्तर प्रदेश से बॉर्डर शेयर करता है। तो Saran District के तीन Sub-divisions हैं, Chhapra, Marhaura, Sonpur, और इसमें टोटल जो है बीस ब्लॉक है, Chhapra, Manjhi, Dighwara, इस तरह से करते हुए Lahladpur वगैरह, टोटल ट्वेंटी ब्लॉक्स हैं। एरिया इसका है दो हज़ार छः सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर और पॉपुलेशन है करीब करीब चालीस लाख के पास, मतलब उनतालीस लाख तिरालीस हज़ार अंठानवे। यहाँ पे हिंदी और भोजपुरी बोली जाती है। गांव यहाँ पे टोटल है अठारह सौ सात। मेल की पॉपुलेशन बीस लाख के करीब है और फीमेल की पॉपुलेशन उन्नीस लाख के करीब है। टोटल पंचायत जो है तीन सौ तीस है यहाँ पर। अब Saran District का हिस्ट्री देखा जाए तो सारण का नाम सारण क्यों पड़ा, तो इसके पीछे कहानी ये चलती है कि शरण करके, शरण मतलब होता है रिफ्यूज, शरण लेना कहीं पे जाकर। तो अशोका ने एक पिलर बनाया था जिसका नाम था शरण और उसी के नाम पे इस डिस्ट्रिक्ट का नाम सारण पड़ा। दूसरा व्यू, जो दूसरा विचार है सारण का नाम पड़ने का, वो है कि ये सारंग अरण्य, सारंग अरण्य से इसका नाम सारण पड़ा है। सारंग का मतलब होता है डियर और अरण्य का मतलब होता है फॉरेस्ट। तो यहाँ पे पहले जो है बहुत ही घना जंगल हुआ करता था और इन यहाँ के जंगलों में हिरणों की संख्या बहुत थी, तो हिरण को सारंग कहा जाता है और सारंग से ही यहाँ पे सारण कहा जाने लगा। और एंशियंट डेज में जो प्रेजेंट Saran Division है ये कोसाला किंगडम का पार्ट हुआ करता था। और आईने अकबरी के अनुसार सारण जो है छः सरकार या रेवेन्यू डिविजन्स में से एक उसका पार्ट था और ये बिहार प्रोविंस मतलब मुगलों के शासन में बिहार प्रोविंस के अंदर आता था। सोलह में डच ने यहाँ पर साल्ट पीटर का ट्रेड शुरू किया Chhapra में, ठीक है। और Saran was one of the oldest and biggest district of Bihar. पहले भी जो है बहुत ही पुराना डिस्ट्रिक्ट है ये बिहार का। अट्ठारह में सारण और चंपारण इसको पटना डिवीज़न में इंक्लूड किया गया था अठारह में। Saran was separated from Champaran 1866। अठारह आते आते सारण को चंपारण से अलग कर दिया गया और 1981 में इसके तीन Sub-divisions जो सारण, सिवान और गोपालगंज, इन तीनों को इंडिपेंडेंट डिस्ट्रिक्ट बना दिया गया। कब ये हुआ? 1981 में। कुछ गांव हैं Saran District में जो कि हिस्टोरिकल और सोशल सिग्निफिकेंस के लिए बहुत ही फेमस हैं। जैसे कि एक गांव है यहाँ पर रामपुर कालन करके। रामपुर कालन जो है फ्रीडम मूवमेंट में जो है बहुत ही कमेंडेबल रोल इसका था। सारण जिला को Chhapra जिला भी बोला जाता है क्योंकि यहाँ Chhapra जो है सारण जिला का हेडक्वार्टर है और Chhapra में जो है एक शक्तिपीठ है जो कि अंबिका भवानी के नाम से फेमस है। यहाँ पे तीन नदियाँ बहती हैं Saran District में। तीन नदी फेमस है जो गंगा, गंडक और घाघरा। ये तीन नदियाँ जो है साउथ, नॉर्थ ईस्ट और वेस्ट साइड से बहती हैं। India का बिगेस्ट डबल डेकर फ्लाईओवर जो है Chhapra में कंस्ट्रक्ट हो रहा है। ये तीन पॉइंट फाइव थ्री पॉइंट फाइव किलोमीटर लंबा होगा और ये गांधी चौक से नगरपालिका चौक तक रहेगा। चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार ने इसका फाउंडेशन स्टोशन रखा फाउंडेशन स्टोन रखा था जुलाई 2018 में, जो ये कंप्लीट हो जाएगा जून 2022 तक का टारगेट है, यहाँ पे आते आते ये कंप्लीट हो जाएगा। अब Saran District के कुछ नोटेबल जो फेमस लोग हैं उनके बारे में देख लेते हैं। भिखारू ठा bhikhari thakur एक बहुत ही मशहूर सिंगर हुआ, भोजपुरी के सिंगर हैं और इन्हें भोजपुरी के शेक्सपियर के नाम से भी जाना जाता है। ब्रज किशोर प्रसाद एक नेशनल एक्टिविस्ट रह चुके हैं। दरोगा प्रसाद राय ये बिहार के दसवें चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं। खुदा बख्श 1842 से 1908 ये मुस्लिम लॉयर और कलेक्टर ऑफ बुक्स मतलब बुक्स का कलेक्शन करते थे, मनुस्क्रिप्ट, और इन्होंने खुदा बख्श ओरिएंटल लाइब्रेरी पटना का फाउंडिंग मेंबर थे, मतलब फाउंडर थे। महेंद्र मिश्र जो कि भोजपुरी के कवि हैं, पोएट हैं। rajiv pratap rudy बहुत ही फेमस member of parliament MP हैं। इन्हों इनको पहले 2015-16 के करीब minister of state skill development के मंत्री भी रह चुके हैं। सुरूर होड्डा सोशलिस्ट लीडर और इनको ऑर्डर ऑफ ब्रिटिश एम्पायर मिला हुआ है। चित्रगुप्त जो है म्यूज़िक डायरेक्टर हुआ करते थे और आनंद मिलिंद जो है म्यूज़िक डायरेक्टर हैं। रघुवीर नारायण भोजपुरी पोएट हैं। तो ये लोग फेमस लोग हैं। आपको और भी कोई यदि फेमस लोग वहाँ के हों तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। ये Chhapra जंक्शन है, Chhapra जिला का। इसका ये पुराना फ़ोटो है, अभी इसका कलर करके डेंटिंग पेंटिंग हो गया होगा और कुछ अलग होगा। और ये राजेंद्र कॉलेज है और ये जेपी यूनिवर्सिटी है। तो ये मेरे पास जो इमेज अवेलेबल थे वही मैं शेयर कर रहा हूँ। अब आप लोगों को कमेंट सेक्शन में बताना है कि और कौन-कौन सी नई चीज़ें हैं जो इस वीडियो में मिस आउट हुई हैं और आप लोग कहाँ के रहने वाले हो। यदि Chhapra के रहने हैं तो Chhapra में कहाँ से रहने वाले हो, और यदि Chhapra से बाहर के रहने वाले हो तो कौन से ज़िला के हो, और यदि आप अपना अपने डिस्ट्रिक्ट के बारे में और जानकारी चाहते हो तो आप कमेंट करो, उस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगा। इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और सब्सक्राइब करना। Thank you so much.